वेलकम टू आज चानल मी एन मममा आज हम बनाने जा रहे है पारले जी के स्विस्स रोल तो उसके लिए में क्या क्या चाहिए ये दो पैकेट मैंने पारले जी के बिस्किट लिये हैं जिसे कि मैंने मिक्सर में पीस लिये हैं छोटे मिक्सर में हम पीसेगे तो बिल्कुल अच अगर फोर जादा लग रहा है तो आप 3 भी डाल सकते हैं 3 टेबल स्पून ही डाल रही हूं जाता मीठा हो जाएगा बिस्किट भी मीठा ही रहता है और फिर मैं डाल रही हूं इसमें 2 टेबल स्पून कोको पाउडर थोड़ा मीक्स कर लेती हूं फिर बाक्यचीजें डालती हूं अब मैं डालूंगे इसमें 2 टेबल बटर नॉर्मल टेबल पर रख दिया हमने कि टू टी कुंद हूं टू टी कि टी कि टी थे ज़ुड़ का चौकलेट क justamente गाइज ये टी स्पून डालना है टी स्पून हाँ प्रीज में थोड़ा वो हो गया है थोड़ा ज्यादा गिर गया है अब पस्टालते दियों अब इसे अच्छे से अब इसमें थोड़ा दूट डालते जाओंगी मैं दूट भी मैंने नार्मल टेंप्रेचर पे रख ली है बाकी स्टफिंग के लिए फिर मैं आपको दूसरा प्रोसेजर बताऊंगी पहले हम इसमें दूट मिक्स कर लेते हैं पहले हाथों से अच्छी कैना इसा आटा जैसा रोटी का करते हैं आटा जैसा रोटी का जैसा आटा हमारा थोड़ा आटा रूच रहा है वैसे करना है दूद भी मेरा नॉर्मल है बहार निकाल कर रख दिया था फ्रीज से जोपने को दो तैयार करना है और इसे हम फिर पांच मिनिट रखेंगे जब तक कि हम स्टफीन तैयार करेंगे इसकी सो गईस देखे हमने डो रेडी कर लिया है बिल्कुल हाड नहीं है वल्का सा सॉफ्थ ही है ताक कि हम उसको बेल पाएं अब मिक्स्चर तेयार करेंगे एक बोल में हम लेंगे नारीयल का चूरा तो तो यह अठी है यह तू टेबल स्पुन अन्य तो यह जोगो मिक्स टू और यह थी त्री तेबल स्पुन यह हमने ताक किता है तेचा कि पाएं और यह हमने किता है थी तीपे डिवल इस्पुन नारीयल का चूरा लिया मैंने वन टीशपुन बटर डाला है और दो टीशपुन में इसमें में शुगर डालंगी अधर शुग पीज़ी्ट ही हम फीलिंग तैयार कर रहे हैं और तोड़ा डाल दूदू और इसका भी हम गोला तयार कर लेंगे तो देखे गाइस यह हमारा डो बन के रेडी है इतना सॉफ्ट होना चाहिए यह देखे और थोड़ा मैंने इसको अच्छे जैसे हम रोटी के आठे को आसा गर कर लेते हैं असा मैंने कर लिया इसे पांच मिनिट का तोड़ा प्रेस दिया था हमने इसको अब इसे हम पेपर पे रखके बटर पेपर पे या फीर आप नहीं है तो पॉली तीन पर भी पर सकते हैं पार्श्मन पेपर है यह बहुत अच्छे से बिल रहा है यह इसको एर शेप में करना है हमेसे दूर दिरे करके ज्यादा हाँ दबाके न मैं को लिए डाई बिल भी से बिल रहाम इसे हमें थोड़ा हाथ से ही देना पड़ेगा शेप अलका सा स्क्वेर इसे हमने इसको बेल लिया अच्छे से शेप आप स्क्वेर लाग सकते हैं तो ठीक है नहीं तो ओवल भी चलेगा कि नारा छोड़ते जाना हमें थोड़ा थोड़ा और फिर यह लगा लेना हमें बहुत जल्दी से बन जाती है और बहुत टेस्टी लगेगी यह को अच्छे से फिला कर देना है इसे हमें कॉर्नर यह छोड़ देना है साइड साइड में पूरा नहीं लगाना है सेंटर सेंटर में यह चोड़ देना सिर्फ बीच-बीच में बरना हमें सुग आज़ देखी हमने स्टाफिंग वच्चे से पुरा घर लिया है और अगा हमें रोल करते जाना है यह हलका हलका दबाते जाएं और पेपर पकड़े रहे हाथ में और इस तरीके से रोल करते जाएं यह रोल करते हैं फिर हाथों से दबाएं इसे हलके हलके हाथों से इसे हमें फ्रीज में सेट करना पड़ेगा भी एक गंटा पेपर में ही रोल करके हम फ्रिज में रफ देंगे हां यह हमारा लास्ट हो गया यह हमारा रोल बन गया यह पेपर सही हमें फिर से थोड़ा हाथ से सेट चर लेना इस तरी से पूरा राउंड हो गया देखिए थोड़ा हमें दबार लेना इसका शेप सही आजाए यह देखिए ठीक है इससे नहीं घुमा कर बस तरीके से इसको बंद कर दें दोने इसे अपरीज में एक घंटा एक घंटे के लिए राते हैं तो बाइस एक घंटे बाद देखिए यह हमारा रोल जो अपसेट हो गया है अगर हम इसे काटेंगे इसे में बहुत तीरे दीरे पार के काटना है इसे में बहुत देखिए इस तरीके से यह निकल कर रख गया है देखिए गाइस यह हमारे स्विज रोल कितने बढ़िया दिख रहे हैं यह देखिए आप इसे रोल जो बढ़िया से रेडी हो चुके हैं आप इस रेशिपी को जरूर ट्राय करें और हमें कॉमें सेक्शन वर बताए कैसी लगी आपको इसे रेशिपी प्लीज शेया देखिए आपको बढ़िया देखिए और हमें यह देखिए